दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का समाधान इंडिया में। दोस्तों आज राष्ट्रीय पंचायत दिवस है और इसको लेकर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए देश के कई पंचायत के जनप्रतिनिधियों से संपर्क किया है, साथ ही देश को भी संबोधित किया है। और समाधान इंडिया की ओर से भी आप सभी को राष्ट्रीय पंचायत दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पंचायत एक ऐसी जड़ है जो लोकतंत्र की जड़ मानी जाती है। लोकतंत्र की मजबूती पंचायत के विकास से ही संभव होती है। अगर आपका पंचायत मजबूत है तो देश मजबूत जरूर बनेगा। वैसे मैं आज राष्ट्रीय पंचायत दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ई ग्राम स्वराज पोर्टल लॉन्च किया है। साथ ही स्वामित्व योजना की भी शुरुआत उन्होंने की है, जो कुछ राज्यों में रहेगी। लेकिन आपको हम बता दें कि ई ग्राम स्वराज के जरिए आखिर लोगों को, जो गांव में रह रहे लोग हैं, उनको क्या लाभ मिलेगा। तो आपको बता दें कि ई ग्राम स्वराज के जरिए आप जितनी भी योजनाएं हैं उसका आप सीधा सीधा अपने फ़ोन के जरिए आप देख सकेंगे कि कितना हमारे गांव में काम हो रहा है, कितनी योजनाएं हैं चल रही है, कितना काम हुआ है। एक तरीके से आप देखें तो पूरी तरीके से पारदर्शिता आएगी। पंचायत स्तर पर, गांव स्तर पर लोग समझ सकेंगे कि हमारे पंचायत में क्या हो रहा है, कितनी योजनाओं पे काम हो रहा है, क्या क्या हो रहा है। ये एक बहुत अच्छी शुरुआत है। इसमें है कि पूरी तरीके से आप कामकाज की पूरी जानकारी रखेंगे, इसके माध्यम से पारदर्शिता तो आनी ही आनी है। स्वामित्व योजना के बारे में थोड़ा समझ लीजिए। स्वामित्व योजना से ग्रामीणों को एक नहीं अनेक लाभ होंगे। इसमें संपत्ति को लेकर भ्रम और झगड़े खत्म होंगे। इससे गांव में विकास योजनाओं की योजना बनाने में मदद मिलेगी। इससे शहरों की तरह गांव में भी बैंक से लोन ले सकेंगे। तो ये एक बहुत अच्छी शुरुआत है। और जिस तरह से मोदी जी ने और भी कहा है कि पूरे जो गांव में आज जिस तरह से कोरोना का संकट है हमारे पूरे देश में, उससे एक शिक्षा लेने की ज़रूरत है। और उन्होंने कहा है कि लोगों को आत्मनिर्भर बनना चाहिए। और सही में गांव, शहर, राज्य, देश अपने में आत्मनिर्भर बने तो सही में और मजबूती आएगी। ये एक बहुत बड़ा संदेश आज नरेंद्र मोदी ने संबोधन में दिया है। बहुत बड़ा संदेश है, इससे हम सभी को सबक लेने की ज़रूरत है। कोरोना ने सबक भी सिखाया है, ऐसा भी उन्होंने कहा है कि सबक यही है कि आप हमें आत्मनिर्भर बनना पड़ेगा ताकि जो हमारा देश है और मजबूती की ओर बढ़ सके।
और कोरोना से काम का भी जो तरीका है वो भी बदला है। जिस तरह से लोग पहले मिलते थे, अब वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए काम कर रहे हैं। बहुत सारी चीज़ों में बदलाव हुआ है, ये भी कहा गया है पीएम ने। और जिस तरह से लॉन्च किया गया है ई ग्राम स्वराज पोर्टल, तो इससे एक चीज़ आप साफ समझ लीजिए कि जिसके जरिए योजनाओं की निगरानी की जा सकेगी। प्रधानमंत्री के साथ आज केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर सरपंचों के साथ चर्चा में मौजूद भी थे। सरपंचों के साथ आज वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए नरेंद्र मोदी ने वार्तालाप भी की है। तो आज राष्ट्रीय पंचायत दिवस है, जिसको लेकर आज बहुत बड़ी शुरुआत आज कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि नरेंद्र मोदी ने की है। इससे लोगों को गांव-गांव तक जरूर फायदा होगा। और आप भी देखते रहिए समाधान इंडिया, इस तरह की जानकारी आपके बीच लाते रहेगी। शुक्रिया आप सभी का।